इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद नूज में आप सभी का खार मंदम हैं आज बलगाम शेहर में हैं मौदाद के तोर पर भाजपा काईद संजापाटिल के खिलाब एतजाज जूलूस का जिकर जरूरी है बैनर वार के तोर पर इसे देखा जा रहा था लेकिन हमेशा किसी ना किसी तरीके से संजापाटिल अपनी बयानबाजी से सुर किया बटोरते रहते रहते एक बार फिर इन्होंने बलगाम ग्रामिन के मेले लक्ष में बारकर के बारे में तोहीन आमोज अलफाज को लेकर अवाम के गुछ से काश शिकार बेए इनके खिलाब वैसे भी काफी एतजाज हो चुके हैं पर आदली तंसिमों की जानिव से बड़ा एतजाजी जुलूस का इत्माम किया गाता जिसमें संजापाटिल का पुतला नजर आतिश किया गया पुलीस और आतिजाजियों के बीच बहस और हतापाई भी हुई आखिर मुझस्वमे को बरामत किया गया है इस वक्त दली संगर समीती के शेशी सालवे ने कहा कि हसल में संजापाटिल को तारीख क्या है मालूमी नहीं एक खातून की तोहीन से तो भारत में रामायन महावारत हुआ था इस मुलक में खातून को अजीम मुकाम हासिल है देवी की तरह इसे पूजा जाता है ऐसे शक्स को जिसम कुछ मालूमी नहीं इसे भाजपापाटिल से बेदखर करें ऐसा भी कहा दलीतों पर हो रहें जुल मसिदम पर भी ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि मनुवाद ने हमेशा दलीतों की तोहीं किये पिछले 500 सालों के वाग एक बार फिर संजे पाटिल ने इसे जिन्दा किया है लक्श मेह बढ़कर के खलाब बोलना इसी की मिसाल कह सकते है बाजपाप पार्टी से इसे निकाल बाहर करें ऐसा भी कहा इस वक्त दलीत संगर समीती के दिगर जम्यदारान में मलेश चोगले भी शरीते साथ में दिगर मेमरान भी मवजूद रहे कि अंबेड कर वाद हो दा संगर्टने इन्दा स्थिद्दपा कमले ओर मार्दर्शंदल्ली वांतेश तरवार ओर नित्रित दल्ली माते यल्ला संगर्टने पथाधिकारी कोड़ विशेश वागी महिलेरों मत विवित दली संगाट्टे पताधिकार कोड़ अलर बंदुरों नाम ये ननस्ता है दे ये देशनल्ली दलीत्तर इन्न नवो अ सुरक्षिते दे नाम जोत्यों जोत्यीन महिलेरों कोड़ आधू जाती के लिए यावदो धर्म्त विविल्ल अवरु कुड़ा सुरक्षिते दे याकरने अई जावरवार्शिंदे येन मनुवाद इत्तू आ मनुवाद मत प्रेक्टिकल बरते अधर जीवन्त वुदार ने अंधरे बेदगामाल्ली ओबरों प्रजेंटेस्ट्स चैशकर सीमती लक्षमी अबढ़कर वोरों वोबर शासक्रा अधरे माजी शासक्रा अंता आये हनमकर ना शब्दा याड़ांगिल्ला आ शब्दा वादर वादर इदी हनमकर संब्दाएका इधा अवमाना ये नागा करत रिगा इक नाओ संजय पातिल लावर ये राजी नमकर वेक अधे रिधी दलीत्रली बालस्ट अत्या चरु अन्ये कोड़ नेटिते दे ताव नोड़त अधिरे नाणू इम अध्यमाव मुखांदर बालस्टमा अन्येद बंदे अलग नावा इधा बेजेपी सरकार केंद्रिनली राच्य दली बंदाग दलीत्रमेले प्रत्ती वंद म मांडर केस आखली नेटिते दे दो इसरकार उन्टों केंद्र सरकार वज़ा माड़ वेंदो इवत इन्दन वुगरवाद पर्चिवाटनेन आखकोंड़ी भी मुण्द पर्चिक कंद लेवी बीजेपी गटका अवरंना अध्येक्ष्थान इन्दक परकान्त कंद देश्यें इत्यास गोत्ति रला इदेश या मातुर प्रदान कुट्ट्वाध एली नम्हेडेर प्रदान कोड़ते वरतु पुरूशरी यह अडनेस दो लेत्टी दिवी मैलेर यह उमाणा दगा इदेश यली माँअभारति नड़ोगिदे रामायन नड़ोगिदे अस्ते है के ये देश देले मेडर के सम्मानों कशिया शिगले लंते डी कानून मंतरी अगरता कनता डॉक्टर वबास वंबेट करूरो मेडर गई कानून पदियो ना त्याग मड़ता कनता इद्यासा नम कंड मुंदी दे बिर्गाम शहर के कन्ड सहाफी किसान काईद कल्यानराव मुचरंबी की आज मौत हो गई इस वक्त इनकी उम्र 72 साल की थी आल लिहाज आज सुबह पैदल चलते हुए निकले तो उनकी तब्यत कुछ खराब ही तो इनहीं में इनकी तब्यत के खराब होने पर इन्हें अस्पत 35 साल तक अंदोलन में शरीक रहें उन्हेंने हसीरुकरंती नाम का अखबार भी शुरू किया जेल भर अंदोलन में दो बार जेल भी जा चुके कई सारे इजाजाद से इन्हें नमाजा गया है आज इत्याद म्यूज में इनका जिक्र स्ले भी जरूरी है क्योंके लुकात थे और यह ऐसे शक्स थे जिनने सेक्यूलर लोगों में इनका नाम लिया जा सकता है वैसे तो सेक्यूलर लोग आज बहुत कम हो चुक है भाजपा की धर्म की राजनी थी और जातिवद्य फैसित तक्तों के खलाफ और ऐसी विचार धाला के एस सक्त विरोधी थे और आज ऐसे ही लोगों की कमी माशरे में महसूस की जा सकती है जा माशरे में नफरत का जहर खोलकर तफरके के आड़ में सियासत चमकाने वालों की कमी नहीं है लेकिन कल्यान राव मुझवन भी उसुलों वाले और कट्टरवादी सोच के खिलाब थे बेलगाम में किसान का इद्रा के सिर्टिकेट के जलास में भी वो पेश पेश रहे हैं लिहाज आज इनकी मौत पर अफसोस का इजहर किया जा रहे हैं अहम ख़बरों के बाद हैं मवजू पर एक नज़र जिसकदर तमाम माशरा बुराईं की गिरफ्त में जखरता जा रहा है इसकी इंतहा क्या ह हो सकती है इसका अंधवा नहीं लगा जा सकता हाथ कर माशरे में जिसकदर धर्म・जात-पात का जार रहा हर लिहाज से घौला जा रहा है आखर समझ हमें नहीं आता कि इतनी नफरत लोग लाते कहंसे हर मामिले में मजहब टरद रहा हर मामिलों को तोला जाता है कहते हैं जुरतमंदी बहद्दूरी मर्द के जवर है तो शर्म हया औरत के गहने और जवरे अल्ला ने अवरत को आइस्ता चलने का हूप में दिया ताकि तुम्हारे कदमों के आहड से खूबसूरती का अंताजा न लगाए जाए मतलब किसकदर अल्ला ने औरत के कदमों के आहड तक का खया रखा है दरसल आज इस बात पर तजकरा इसलिए भी जरूर समझूँगा कि पिछले कुछ दिनों से मुस्लिम लड़कियों का मुर् प्रामत जरूरी समझूँगा कि अल्ला से करें दूर तो तालीम भी फितना अमलाग भी आउलाद भी जागिर भी फितना और यह सच है क्योंकि आज कल इल्म पर जोर बहुत दिया जा रहा है सभी एडूकेश्ट बनना चाहते हैं और होना भी चाहिए अक्सर हमारे माशरे क ये बड़े इल्मी दानी शरों को ये कहते बेस सुनते रहते हैं कि हमारे माशरा इसलिए पिछ्ड़ा हुआ है क्योंकि तालीम ही मैदान में हम पीछे हैं असच भी है पर साथ में हमने तर्वियत को पिछे छोड़ दिया हैं दीनी तर्वियत के बगार तुमारी तालीम में पढ़ने वाली लड़किया गैरों के साथ घुमती पकड़ी जारी कुछ को समझा बुजा कर घर बेर दिया तो कुछ इस हद तक गुजरी हुई थी कि जिन समाज ये समझानी की कोशिश की उन्हें ही सवक पढ़ाने लगी और मुकदमी की तक दमकिया देने लगी आकर किस दिशा में या किस सिम्थ में हम अपनी बेटियों की तरविये जारी रखे हैं महसकी से एक खाननाम तक या बात मैदूत नहीं है बलके तमाम माशरे पर इसकी तोहमत लगाई जाती है सब को एक बड़ा बाहना मिला है क्या इसलाम में इल्म सीखना मना है आप जैसे तंग नजरियों ने बेटियों को घरों में बिठा दिया इस तरह की बातों को दो गोया एक रुजहान चलावा है पर उस लड़की के दिल और जहन में अल्ला का खौफ तारी होना चाहिए और यह तमाम घरों में एक ताखपूर के टीवी स्रीयल देखने से नहीं आते बलके खुरान और सुनत की रोश्णी में बेटियां अपनी शर्म हया के साथ दुनिया के उंचे उदों पर फाइस हो स दुनिया है पर कभी समाग माशरे के काम नहीं आते हम यह भी नहीं कहते कि सिर्फ मुसलिम समाज के लिए बहुत कुछ कर गुजरो लेकिन ऐसा भी नहो के कोई गैर मुसलिम है तो उससे भी ज्यादा जल्म करने वाला है हमारा अफसर ना हो और अफसर साभित हो चुका है हम इस तरह के भी वाकिये हमने देखे हैं मुस्लिम इदारों की मदद से तो बड़े ओदों पर फाइज हो जाता है पर काउम को ही भूल जाते हैं जिन्नों ने इनके स्कूल की फीज अदा की थी एक और अलमिया ये भी है कि जब बड़े ओदों से नीचे उतर जाते हैं रिटार माती थी ऐसे भी देखे जिनका नाम पटेल है को कोई मुस्लिम ना समझे इसलिए पाटिल नाम की तख्ति अपने वर्दी पर लगाए हुए थे आखर ऐसे हैं इलम का क्या फाइदा उन्हीं दानी च्छरों से भी यह भी कहना चाहता हूं कि महस्त तालीम का रोना रोकर ता इमान बचाना सबसे बड़ा चैलेंज है दुनिया तो मुकदर है वैसे भी हराम कमाने का मुकाबला हमारे समाज में लगा हुआ है यहां तक कहने सुनने में आ रहा है कि कुछ अपने आपको जिम्मेदार समझने वाले भी गोवा के कैसीनों तक का सफ़र बेल गाम से करते अब इस महाशरे पर आल्ला की रहमति क्या नाजल होंगी किस तरह से अपनी मदद हम पर नाजिल करेगा कोई किसी का सुनने वाला नहीं जमाद का जिन्मदार बनने के लिए तक्वे वाला नहीं बलके अमीर होना जरूरी है फिर आप बले गारकानूनी तरीके से ही क्यों प ओकला बना दिया है लोग कैते हैं मुसल्मानों पर जल्म हो ho रहा है अगर मुस्लमानों के आमाल देखे जाए तो अवि बहुत कुछ होना है अब किसी को कुछ कहना भी है तो अजीब मामला है हर कोई दूसरे को सुनाना चाहता है कोई किसी का सुनकर आमन नहीं करना चाहता और दीनी रहनुमाओं में आप से एक्तलाफात एक अलग मामला है जमातों का एक्तलाफ और आगे चल कर देखते हैं तो सियासी पार्टियों की महबत ने तो इसलाम इमान से भी उच्जा बना दिया। खेर सवाल यहां खड़ा होता है कि लव जहाद का हुआ खड़ा कर मुस्लिम नौजवानों को पीटा गया। मामिले को इतना बड़ा बनाएगा है कि कानून बनाने तक कि इस पर बहस मभास किये गए। कभी महबत का महून ही अलग था, महबत एक फित्री अमल है। महबत कभी किसी सरदों को नहीं मनती है, ऐसा कहा जाता था, पर अब महबत ने साजिश का चोला पान रखा है। खुले आम फिरका परस्तों ने बेटी बचाओ बहुलाओ की तहरीक चलाई है। इसमें सबसे आतानी से वो कौम फसरी है, जिसे जिसे जिन्दगी मौत और मौत के बात का सलीकत सिखा गया था। इज़त शर्म हया परदे की एहलियत को समझाया गया था, फातिमा रज़ियू ने कहा के, मैं अगर मर्द भी जाओं तो मेरी मैयत को राप के अंदेरे में उटाना, ताकि किसी गैर की नजर भी जनाजे पर न पड़े। कैसी कैसी तालीम दी थी इसलाम की तालीम से आज भी दुनिया है, इसमें इतनी कशिश है के जो भी इसलाम को बदनाम करने के लिए नुक्स निकालने गया, इसलाम का हो गया, और आज इस काउम की बेटियां इमान इसलाम से दूर होकर मुर्तद हो रही है, उन बेटियों से या शर्मिंदा ना करो और वालिदेन की भी जिम्मेदारी है कि घंटों मोवल पर बेटी किसके साथ बात कर लिये चाटिंग कर रही है इसका ध्यान रखिया ऐसा नहीं कि मा टीवी सिरेल से घर के कामों में मस्रूफ है और बाप पैसे कमाने के पीचे लगा हुआ है इसके नत बनकर निकलते हैं वालिदेन से पूछो तो आपको जवाब ऐसे देंगे जैसे पूरे शहर में शराफत इनकी बेटी से ही चुरू होती है यकिन अपने बच्चों पर भरोसा होना चाहिए लेकिन कहीं आपका ये भरोसा खांदान के साथ माशरे को भी दागदार न कर दे ब सुद्ध को कभी टीवी सीरियल से पूरतत नहीं होती है अब तो इने भी वाटसाप और फेसबूक की आदत पढ़ने की तला असल हो रही है आखर शायतान ने कोई घर जमीन का कोई किता छोड़ा ही नहीं जिसने पूरी दुनिया को इंटरनेट के जाल में फसा दिया है एक चेक भी किया करें वरना यूहीं जूटी महबत साजिशों के जाल में कौम की बेटियां फस्ती रहेंगी और हम यूहीं इजलास मिटिंग मेमरनम प्रेस कॉनफरेंस का खेल खेलते रहेंगे इत्यार मुझे देखने के लिए शुक्रिया अलाब्स